नमस्कार, स्वागत, अभिनंदन आप सभी का। आज के साहित्य में हम बात करेंगे वरिष्ठ साहित्यकार आदरणीय Om Prakash Sharma ji द्वारा रचित कहानी संग्रह अतीत की यादें। ये वर्ष 2023 में प्रकाशित हुआ है और सतलुज प्रकाशन से ये प्रकाशित हुआ है। और इसका मूल्य की अगर हम बात करें तो इसका मूल्य है तीन सौ रुपये। अतीत की यादें कहानी संग्रह आदरणीय वरिष्ठ साहित्यकार Om Prakash ji का दूसरा इनकी ये कृति है। इससे पहले इनका कुकड़ी जो पहाड़ी काव्य संग्रह है वो भी काफ़ी चर्चित रहा है। तो चलिए सबसे पहले कहानीकार के बारे में थोड़ा सा इनका जो साहित्यिक परिचय है उसके बारे में आपको बता देते हैं। इनका जन्म जो है पाँच मई उन्नीस सौ बावन को ग्राम शको डाकखाना शोगी जिला शिमला में हुआ और 24 वर्ष तक हिमाचल प्रदेश पुलिस और 14 वर्ष से अधिक हिमाचल शिक्षा विभाग में इन्होंने अपनी सेवाएं दी हैं। और उसके पश्चात सेवानिवृत्ति के पश्चात ये लगातार जो है लेखन से जुड़े हैं और काफ़ी साहित्य रच रहे हैं, बहुत सक्रिय हैं और साथ ही साथ जो साहित्यिक गोष्ठियाँ होती हैं उसमें भी इनकी सक्रिय रूप से भागीदारी रहती है। और विविध जो इनकी जो शिक्षा है उसकी बात करें तो हिंदी व इतिहास विषय में इन्होंने परास्नातक शिक्षा जो है 2010 में ये वहाँ से सेवानिवृत्त हुए हैं। और शुरू में ये थोड़ा बहुत लेखन करते रहे, लेकिन जो सेवानिवृत्ति है उसके पश्चात इन्होंने लेखन में जो रफ्तार पकड़ी है वो हम सभी जानते हैं। और ये देश ही नहीं बल्कि पूरे जो हिमाचल प्रदेश है सभी इन्हें, इनके नाम को कौन नहीं जानता है। और ये इन्होंने अपनी एक जो साहित्य जगत है उसमें एक अलग सी पहचान बनाई है। और तो चलिए आज अतीत की यादें कविता जो कहानी संग्रह है उसकी बात करते हैं। और इससे पहले जो कविता संग्रह इनका आया है कुकड़ी, उसके बारे में भी हमने चर्चा की थी और लाइव एक सेशन उस पर भी किया था। तो फ़िलहाल आज हम बात करेंगे अतीत की यादें कहानी संग्रह की। बात करें इसके संग्रह के अनुक्रम की तो इसमें जो है इन्होंने 19 कहानियाँ शामिल की है। और अगर जब आप पढ़ेंगे या एक पाठक इन कहानियों को आत्मसात करेंगे तो आप अपने आप ही पाएंगे कि कितना इनका लेखन गहन है और कम शब्दों में, बहुत ही सरल और सीधे शब्दों में बहुत सी बातें समाज के लिए जो एक दिशा निर्देश कह सकते हैं या फिर समाज के लिए एक नई सोच के साथ ये आगे बढ़ते हैं, ये सब इनकी कहानियों में झलकता है।
इन्होंने जो कहानियाँ इसमें शामिल की हैं उसमें है सबसे पहले तो अतीत की यादें, फिर प्रीति भोज, भतीजी का विवाह, मंथन, भाग्य विडंबना, बालक मन, प्रतीक्षा, दादा का रोग, जेब कतरा, छोटी सी भूल, गृह प्रवेश, कर्तव्य निष्ठा, एहसास, पारो, अजीब रिश्ते, कालू, ज्ञान व समझ, नया मोड़ और सुरेश। ये कुछ कहानियाँ हैं जिसमें उन्होंने शामिल की है और इन इस इन कहानियों को जब आप पढ़ेंगे तो पाएँगे कि जो इनके जीवन अनुभव है, जो इन्होंने अपने आसपास घटित होते देखा है, वो फिर चाहे इनके कार्य क्षेत्र हो या फिर समाज में जहाँ पर ये रहते हैं, तो उन सब कहानियों को इन्होंने अपने शब्दों में किस तरह से पिरोया है। साथ में जो बिंब होते हैं कहानियों को और ज़्यादा उसमें जान डाल देते हैं। जब आप इन कहानियों को पढ़ेंगे तो आप ज़रूर इन कहानियों से कुछ ना कुछ सीख भी ज़रूर लेंगे। ओ तो इस कहानी का जो प्राकथन लिखा है डॉक्टर निरंजन देव शर्मा जी ने, इसी को मैं आपके समक्ष पढ़कर सुनाऊँगी। इससे आपको बहुत कुछ मालूम पड़ जाएगा कि किस तरह की ये कहानियाँ हैं और क्या समाज को किस तरह से आईना दिखाने का काम करती हैं। समाज एक जटिल इकाई है और परिवार उसका एक हिस्सा। पारिवारिक रिश्तों की अलग जटिलताएँ होती है और कुटुंब की अपनी। Om Prakash Sharma द्वारा लिखित 19 कहानियों का संग्रह अतीत की यादें हमारे समाज और परिवार को, परिवार की ओर जो विसंगतियाँ हैं उनसे जूझता है। अतीत हमेशा संवेदनशील इंसान का पीछा करता है और वहीं से Om Prakash Sharma की अधिकतर कहानियाँ उपजी हैं। मंथन, भतीजी का विवाह, अतीत की यादें और जैसी कहानियाँ इसी श्रेणी में इन्हें रखा जा सकता है। दूसरी ओर जेब कतरा, ज्ञान और समझ जो कहानियाँ हैं, सुरेश, नया मोड़ और छोटी सी भूल जैसी जितनी भी छोटी कहानियाँ हैं इसमें संग्रहित की गई है। उसमें शहर में घटित होने वाली घटनाओं के बारे में, उनके जो भावनात्मक जो रिश्ते होते हैं उन सब के बारे में कालू नाम की कहानी जैसे आप पढ़ेंगे तो उसमें मनुष्य और कुत्ते के जो भावनात्मक रिश्ते होते हैं उसके बारे में उसकी उसकी अभिव्यक्ति यहाँ पर की गई है।
घटनाएँ तो रोज़ ही हमारे आसपास घट रही होती हैं, पर एक सजीव जो कहानीकार होता है, वो सामान्य सी दिखने वाली घटनाओं को भी अपने शब्दों में इस तरह से पिरो देता है कि हम उसे जो है, जो आसपास वो देखता है उन घटनाओं को देखते हुए अपने शब्दों में पिरो, पिरोने की कोशिश करता है। और घटनाओं के पीछे चलने वाले मनोविज्ञान की समझ का जो यथार्थ की घटनाओं का कल्पना के साथ सामंजस्य बैठाते हुए वे अपनी कहानी को आगे बढ़ाते हैं। कभी ब्यौरों से तो कभी संवादों के माध्यम से कहानी की गति बढ़ती जाती है। Om Prakash Sharma अधिकतर ब्यौरों के माध्यम से यानी कथन के माध्यम से आगे बढ़ते हैं। ये उनकी अपनी ही एक अलग शैली है। भाषा की सरलता और बोधगम्यता इन कहानियों को विशेष बनाती है, उसमें एक विशेष गुण देती है, जिससे, जिसमें से जो है संग्रह की सभी जो उन्नीस कहानियाँ हैं, उनमें इन सब बारीकियों को देखा जा सकता है। ये शब्द कहे हैं डॉक्टर निरंजन देव शर्मा जी ने। तो अगर आप भी इस कहानी संग्रह को अतीत की यादें जो हाल ही में प्रकाशित हुई है, इसे आप पढ़ना चाहते हैं तो ये शिमला के किताब घर में भी आपके लिए उपलब्ध है और साथ ही साथ आप इसे लेखक से भी मंगवा कर इसे पढ़ सकते हैं और लेखक की लेखनी को आत्मसात कर सकते हैं कि किस तरह से लेखक ने समाज को एक नया संदेश देने की की कोशिश की है। और हर लेखक जो भी, चाहे वो कहानीकार हो, कविताएँ लिखते हों, ये सभी यही चाहते हैं कि उनका लिखा हुआ पढ़ा जाए और उनके लिखे शब्द से यदि एक भी जो पाठक है, पाठक वर्ग है, वो अगर प्रभावित होता है तो उनका लेखन कहीं ना कहीं सफल हो जाता है। तो आज देखिए हमने बात की अतीत की यादें और इसे इस, इनकी कहानियों की जो बारीकियाँ हैं उसे और ज़्यादा समझने के लिए आपको इन सभी कहानियों को पढ़ना होगा, स्वयं आत्मसात करना होगा। मैं तो यही कहूँगी कि आप इस जो पुस्तक है इसे आप ज़रूर पढ़ें और आप Om Prakash Sharma जी की जो लेखनी है उसको आप ज़रूर प्रोत्साहित करें। तो चलिए आज के साहित्य में बस इतना ही। फिर भेंट होगी आपसे किसी और लेखक की लेखनी कृति के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। नमस्कार।